नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets। Navratri का सातवां दिन, maaKalratri भक्तों को काल से बचाती है और माँ की पूजा, भोग, तमाम बातें भी आपके साथ हम सिंपल तरीके से साझा करेंगे। लेकिन आज शाम में एक विशेष प्रयोग आप लौंग का जरूर कीजिए ताकि आपके शत्रु विरोधी आपको परेशान ना कर सके। देखिए, नवरात्र का जो ये आज का दिन है, यानी शुक्रवार 23_october का दिन maaKalratri को समर्पित है और मान्यता है maaKalratri भक्तों को अभय वरदान देने के साथ ही ग्रह बाधाएं भी दूर करती हैं। maaKalratri की आराधना से आकस्मिक संकटों से मुक्ति भी मिलती है और maaKalratri का एक और नाम है और वो है शुभंकरी। maaKalratri का शरीर अंधकार की तरह काला है। माँ के बाल लंबे और बिखरे हुए हैं। माता के गले में पड़ी हुई माला बिजली की तरह चमकती है और maaKalratri के चार हाथ हैं। एक हाथ में माला, खड्ग, दूसरे में लौह शस्त्र, तीसरे में वर मुद्रा और चौथे में अभय मुद्रा है। माँ की कृपा प्राप्त करने के लिए माँ को आप लाल पुष्प जरूर अर्पित करें, लाल गुड़हल का पुष्प। माँ बहुत प्रसन्न होती हैं और माँ को विशेष तौर पर आज के दिन गुड़ का भोग लगाया जाता है ताकि आपका स्वास्थ्य अच्छा रहे और आप सभी हर तरह की परेशानियों से सुरक्षित रहें। और ये गुड़ का भोग लगाने के साथ ही माँ के सामने एक मुखा दिया जरूर जलाइए। याद रखिए, एक मुखी दिया, आपको इसमें एक ही बाती जलाना है और आप लाल धागे की बाती प्रयोग जरूर करें। maaKalratri की अगर विधि विधान से आप आराधना करते हैं तो आपको अकाल मृत्यु, दुर्घटना जैसी चीज़ों से बचाते हैं। क्योंकि गुड़ बहुत पसंद है इसलिए गुड़ का भोग लगाइए। आधा खुद आप परिवार के साथ खाइए और आधा का गुड़ जो बचा हुआ है उसको किसी पास के मंदिर में दे आए, किसी गरीब को दे दें। तो आज हम बात कर रहे हैं लौंग के प्रयोग से कैसे आपके किस्मत के ताले खुल सकते हैं या फिर आपके जीवन की समस्त मनोकामनाएं पूरी हो सकती है। देखिए, सबसे पहली बात तो आज शाम में स्नान वगैरह करके लाल या सफ़ेद कपड़े पहनकर माँ के सामने बैठे, एक घी का एक मुखा दिया जलाएं। अब 108 लौंग लें। एक सामने स्क्रीन पे मंत्र है, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। एक एक करके लौंग उठाते जाएं और माँ के सामने मंत्र के साथ रखते जाएं। एक एक करके मंत्र उठ, आप लौंग उठाइए, यानी 108 बार लौंग और 108 बार मंत्र। अब सारे लौंग को इकट्ठा कर लें और कपूर या फिर आप गोबर के उपले के सहारे जला दें।
या फिर आपके पास जो भी साधन है वैसे ही जला दीजिए, लेकिन रात में ही ये प्रयोग करना है। और माँ से प्रार्थना करें कि आपके जीवन की जो परेशानियां हैं, बाधाएं हैं, आकस्मिक जो दुर्घटना योग है या फिर आपके स्वास्थ्य में परेशानी है, शत्रु परेशान कर रहे हैं, आप तरक्की नहीं कर पा रहे हैं, भाग्य में बाधा है, माँ से प्रार्थना करें, आपकी समस्त मनोकामना पूरी होगी। हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव।